हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? चलिए आज बनाते हैं सिंघाड़ा का निमोना। हरा सिंघाड़ा आजकल मार्केट में खूब आ रहा है। इसका निमोना बना के एंजॉय करिए। चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। आधा किलो सिंघाड़ा ले लिया है और उसका छिलका भी अच्छे से निकाल के इसको छोटे छोटे स्लाइस कर लिए हैं। और दो हमने आलू भी कट करके रख लिया है। अब इसको मिक्सी के जार में पीसते हैं। तो हमने तीन चार हरी मिर्च भी ले लिया है और थोड़ा सा दो चम्मच पानी डाल के इसको अच्छा पेस्ट बना लेंगे। अब हमने गैस ऑन कर लिया है। कढ़ाई में दो से तीन चम्मच ऑयल डालते हैं। ये सरसों का तेल होना चाहिए दोस्तों, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और बहुत ही अच्छा सोनापन लगता है। ये हमने दो बड़ी ले लिया है। आप आ, हमारे यहाँ तो कुड़ौड़ी बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं बताइएगा। तो इसी उसको तल के निकाल लिए हैं और जीरा डाल के उस पेस्ट को डाल देते हैं सिंघाड़े को। इसका निमोना दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और ये इस सीज़न में आप ज़रूर बना के एंजॉय करिएगा और गर्मा गर्म रोटी चावल से खाइएगा। तो हमने इसको भून लिया है, थोड़ी देर तक इसको भूनना पड़ता है ताकि एकदम सोना आए। तो आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच गरम मसाला। इसमें बहुत ज़्यादा प्याज व्याज डालने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ऐसे ही बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दो हमने आलू डाल दिया है और बड़ी को भी डाल दिया है और इसको अच्छे से मिला लेंगे। मीडियम फ्लेम होना चाहिए मेरा। और थोड़ा सा सिंघाड़ा को भी कट करके डाल दिया है। इसको भून लेते हैं और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको चला लेंगे। इकट्ठा पानी नहीं डालना है, नहीं तो गुठलियाँ बन जाती हैं। तो थोड़ा थोड़ा पानी करके हमें चला लेना है। करीब एक गिलास पानी हमारा टोटल लगेगा, एक से सवा गिलास के करीब। तो हमने मिक्सी के जार में भी पानी डाल के उसमें डाल दिया है। तो ये देखिए हमारा इतना ग्रेवी होना चाहिए। और हमने नमक डाला है स्वाद अनुसार। और इसको अब हम पका लेते हैं मीडियम फ्लेम पे। तो देखिए हमारा आलू पक गया है, इसको ढक के पका लेते हैं। ये हमारा एकदम परफेक्ट तैयार हो गया है।
तो थोड़ी देर के लिए अगर आलू ना पका हो तो पका लीजिए। तो देखिए दोस्तों, हम अब उसको कढ़ाई में से निकाल के बाउल में कर लिए हैं और इसका हल्दी, आ, लाल मिर्च, जीरा और सरसों के तेल से इसका छौंकन बना लिए हैं। ऊपर से डाल दीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आप लहसुन खाना पसंद करते हैं तो लहसुन भी डाल सकते हैं। हमने इसमें लहसुन प्याज नहीं डाला है और बहुत ही टेस्टी बनता है। कढ़ौड़ी के साथ खाइए, एंजॉय करिए, एकदम खा पी के मस्त हो जाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है क्योंकि ये।